आप सब ठीक हो काफी दिनों से में वीडियो पोश्ट कर रहा हूं आज यह यह special वीडियो है इसके अंदर क्या है कि basically मैं हर तरह के PC's का unboxing वगएरा करता हूं PC components का करता हूं हर तरह के components को customers को बताता हूं लेकिन आज यह मैं क्या है कि MacBook Pro लेके आया हूं अच्छा एंवन चिप के अंदर है इसके अंदर सेवन जीप्यू कोर भी आता वही वाला मॉडला करें तो फ्रेंड्स यह वाला मेरे पास रेडिली स्टॉक एवलेबल है अभी एक मेरे स्पेशल क्लाइंट है उनके लिए में दे रहा हूं उनका ओफिस ओपन हो रहा है तो आ अनिल भाई अब अन्बॉक्सिंग करेंगे चलो यह वाला नहीं लेटे लग रहा होगा सभी को यार खाली वॉक्स रख दियां क्योंको खाली बॉक्स लोग रखते है तो यह सब सील प्यक है कोई भी अटा दो कोई भी ओपन कर दो तो आनिल भाई आभके आपके मन के इसा सबसे आप कर लीजिए है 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 हुआ है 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 फ्रेंट्स काफी अच्छा लैप्टॉप है जिनको ऑफिस वर्क प्रोफेशनल वर्क क्रियेटिविटी वर्क नॉर्मल एडिटिंग जैसे कि आप देखते हो उंकर भाया भी यही लैप्टॉप यूज़ करते है ऐसा वर्क के लिए अगर आपको लैप्टॉप चाहिए आप देख सकते हो कितना स्लिम है और लैप्टॉप बहुत स्लिम है जिनको केरिंग ट्रैवलिंग वगरे ज्यादा करना रहता है और उनका ओफिस वर्क रहता है काफी अच्छा लैप्टॉप है जिसके अंदर काफी अच्छी तरह से वीडियो आप एडिट कर सकते हो अब देखिए यार सही बताओ तो एक स सेट अप कर सकते हो कीबोर काफी यूनिक रहता है स्लिम लैप्टॉप है टच्पैड भी काफी आचा रहता है और इसके साथ में एक्सेसिज भी और क्या आते हैं हम देखते हैं तो यह रहेगा टाइप सी केबल काफी अच्छा प्रीमियम क्वालिटी की टाइप सी केबल र देख सकते हैं अगर आपको कोई भी ओफीज हों क्लासेज कुछ भी तरह के पीसी वर्क के लिए चाहिए या कोई भी गेमिंग कंपोनेंट चाहिए मेरा वाटसप पर आप कॉंटेक्ट कर लेना हालंकि हम जल से जल्ड रेस्पांस देने के कोशिश करेंगे काफी ट्राफि करें यह वीडियो आगे से आगे शेयर करते रही है तो फ्रेंट्स शॉटली मेरा यह जो सेल गेमिंग एक्सपिरियंस जो ने ओपन उने वाला है उपर इंटिरियर चल रहा है चालो नेक्स बत बताएंगे हम आपको केसी तरह करते हैं यह हमारा रफिक चाचा है जो समझता है यह हमारा अनिल भाई है और मुझे तो जानते ही हो सो थैंक्यू सो मच आप ऐसे सपोर्ट करते रहिए हस्ते रहिए हस्ते रहिए मुस्कुराते रहिए अपने खुशियां बाढ़ते रहिए